नमस्कार मित्रों, आज हम बात करेंगे कि श्रवण नक्षत्र के चार चरणों में बुध का क्या फल होगा। मित्रों, यदि आपकी जन्म कुंडली में बुध श्रवण नक्षत्र में बैठे हैं तो क्या फल होगा, आइए हम जान लेते हैं। मित्रों, यदि आपकी जन्म कुंडली में बुध श्रवण नक्षत्र के प्रथम चरण में बैठे हों तो ऐसा व्यक्ति गुणवान होता है, यानी कि अच्छे गुणों से युक्त होता है। और ये लोग कवि विचार वाले होते हैं। कवि विचार का मतलब है कि कविता आदि रचने में माहिर होते हैं अथवा कविता आदि पढ़ने के शौकीन होते हैं अथवा ये लोग लेखन कला से संबंधित कार्यों को जानने वाले होते हैं। ये लोग वाक्पटु होते हैं, यानी कि बोलने में माहिर होते हैं और अपनी बातों को समाज में अच्छे ढंग से रखने वाले होते हैं। लेकिन कभी-कभी ये लोग बकवादी प्रवृत्ति के भी होते हैं, यानी कि व्यर्थ की बातें करने वाले होते हैं, फालतू की बातें करने वाले होते हैं। अथवा ये लोग किसी दूसरे व्यक्ति को बिना मांगे सलाह देने वाले होते हैं। लेकिन ये लोग अपनी बिरादरी में, अपनी जाति में अच्छी उन्नति करने वाले होते हैं, यानी कि अपने समाज में, अपने कुटुंब में, अपने परिवार में सबसे ज़्यादा उन्नति प्राप्त करने वाले होते हैं। ये लोग कृतज्ञ स्वभाव के होते हैं। कृतज्ञ का मतलब है कि एहसानमंद स्वभाव के होते हैं, दूसरों के एहसानों को हमेशा याद रखने वाले होते हैं। यदि किसी व्यक्ति ने इनकी सहायता की तो ये लोग भी बदले में उस व्यक्ति की सहायता ज़रूर करते हैं, या फिर किसी व्यक्ति ने इनकी सहायता की तो ये लोग हमेशा उस व्यक्ति की सहायता को याद रखने वाले होते हैं, उस व्यक्ति के एहसानमंद होते हैं। ये लोग धनवान होते हैं, यानी कि इनके पास में पैसा, धन पर्याप्त मात्रा में होता है। लेकिन ये लोग धर्म कर्म से विमुख होते हैं, यानी कि धार्मिक कार्यों में इनका ज़्यादा मन नहीं लगता है। और ये लोग दान दक्षिणा में भी विश्वास नहीं रखते हैं, यानी कि दूसरों को दान देना, दक्षिणा देना, इन सब चीज़ों में ये लोग विश्वास नहीं रखते हैं। ये लोग कुटिल संचार वाहक हो सकते हैं। कुटिल संचार वाहक का मतलब है कि समाज में लोगों को भ्रमित करने वाले होते हैं। ये लोग बोलने में तो निपुण होते ही हैं, इनकी वाणी में तो ताकत होती ही है, तो ये लोग क्या करते हैं, अपनी ही बातों से दूसरों को भ्रमित करते हैं, अपनी बातों से दूसरों को कंफ्यूज करने वाले होते हैं।
और कई बार ये लोग विद्वेषपूर्ण भी होते हैं, यानी कि दूसरे लोगों से ईर्ष्या करने वाले होते हैं, जलने वाले होते हैं। यदि कोई व्यक्ति इनसे ज़्यादा आगे बढ़ रहा है तो फिर ये लोग उस व्यक्ति से ईर्ष्या करते हैं, द्वेष करते हैं। यदि कुंडली में बुध श्रवण नक्षत्र के प्रथम चरण में बैठे हों और कुंडली के लग्न मूल नक्षत्र में हो, मूल नक्षत्र के किसी भी चरण में हो, तो फिर ये लोग अपनी पैतृक संपत्ति को गंवा देते हैं। यानी कि अपने दादा परदादा या फिर पिता के द्वारा जो दिया हुआ धन होता है, उस धन को, उस संपत्ति को ये लोग गंवा देते हैं। और कई बार ये लोग अपनी ही गलती से, अपनी लापरवाही से अपने धन को बर्बाद कर लेते हैं। यदि बुध पर चंद्रमा की दृष्टि हो, यानी कि बुध श्रवण नक्षत्र के प्रथम चरण में बैठे हों और बुध पर चंद्रमा की दृष्टि हो और कुंडली की लग्न मूल नक्षत्र में हो, तो फिर इन लोगों को ज़्यादा हानि होती है। यानी कि फिर ये लोग पैतृक संपत्ति तो गंवाते ही हैं और साथ में अपना कमाया हुआ धन भी गंवा देते हैं। लेकिन ऐसा तभी होगा जब श्रवण नक्षत्र के प्रथम चरण में बुध बैठे हों और मूल नक्षत्र में लग्न हो और बुध पर चंद्रमा की दृष्टि हो। ऐसा तभी होगा, अन्यथा नहीं। मित्रों, यदि जन्म कुंडली में बुध श्रवण नक्षत्र के दूसरे चरण में बैठे हों तो ऐसा व्यक्ति धनवान होता है, वैभव संपन्न होता है, यानी कि इन लोगों के पास में पर्याप्त मात्रा में पैसा होता है, पर्याप्त मात्रा में धन होता है। और साथ ही ये लोग अपने कार्य क्षेत्र में प्रसिद्धि प्राप्त करने वाले होते हैं, यानी कि ये लोग जो कुछ भी काम करते हैं उस काम में ये लोग फेमस होते हैं। ये लोग यदि व्यापार करें तो अपने व्यापार को बहुत आगे ले जाने वाले होते हैं और यदि ये लोग जॉब करें, नौकरी आदि भी करें, तो भी ये लोग अपने ऑफिस में, अपने कार्यक्षेत्र में सम्मानित पदों को प्राप्त करने वाले होते हैं। ये लोग वाक्पटु होते हैं, यानी कि बोलने में माहिर होते हैं, अपनी बातों को सही ढंग से रखने वाले होते हैं और साथ ही ये लोग मधुरभाषी भी होते हैं। मधुरभाषी का मतलब है कि मीठा बोलने वाले होते हैं, अच्छी बातें करने वाले होते हैं और अपनी बातों से सामने वाले व्यक्ति को आकर्षित करने वाले, अट्रैक्ट करने वाले होते हैं। ये लोग शास्त्रों का और वेदों का ज्ञान रखने वाले होते हैं।
यानी कि धार्मिक ग्रंथों का ज्ञान रखने वाले होते हैं। कई बार ये लोग धार्मिक ग्रंथों का पठन पाठन कराने वाले भी होते हैं। पठन पाठन का मतलब है कि धार्मिक ग्रंथों को पढ़ते हैं और उसके बाद में धार्मिक ग्रंथों को पढ़ाने वाले भी होते हैं। अथवा ये लोग इस तरह की सामान्य जो जनरल शिक्षा है उससे संबंधित भी पठन पाठन का कार्य करने वाले होते हैं, यानी कि ये लोग टीचर आदि भी बन सकते हैं। अथवा ये लोग धार्मिक प्रवचनकर्ता बन जाते हैं या फिर किसी और अन्य तरह का प्रवचन करने वाले स्पीकर आदि भी बन सकते हैं। ये लोग कवि विचार वाले होते हैं। कवि विचार का मतलब है कि कविता आदि रचने में निपुण होते हैं या फिर लेखन से संबंधित कार्यों में रुचि रखने वाले होते हैं। ये लोग गुणवान होते हैं, यानी कि बहुत सारे अच्छे गुणों से युक्त होते हैं और कृतज्ञ स्वभाव के होते हैं। कृतज्ञ का मतलब है कि एहसानमंद स्वभाव के होते हैं। यदि किसी व्यक्ति ने इनकी सहायता की तो ये लोग भी बदले में उस व्यक्ति की सहायता करना पसंद करते हैं या फिर मन में ऐसा सोच लेते हैं कि आज इस व्यक्ति ने हमारी सहायता की है, यदि कल इस व्यक्ति को हमारी ज़रूरत पड़ी तो हम ज़रूर इसकी सहायता करेंगे। ये लोग बड़ों का आदर करने वाले होते हैं और विद्वान लोगों का आदर करने वाले होते हैं। ये लोग समाज में और अपने परिवार में जो बड़े लोग हैं, जो इनसे बुद्धिमान ज़्यादा हैं या फिर इनसे उम्र में भी बड़े हैं, ये लोग उन लोगों का सम्मान करते हैं और ये लोग समाज में अच्छा व्यवहार बना करके रखने वाले होते हैं। मित्रों, यदि जन्म कुंडली में बुध श्रवण नक्षत्र के तीसरे चरण में बैठे हों तो ऐसा व्यक्ति अपनी मेहनत से, अपने परिश्रम से उन्नति प्राप्त करने वाला होता है, यानी कि अपनी मेहनत से आगे बढ़ने वाला होता है। ये लोग शास्त्रानुरक्त होते हैं। शास्त्रानुरक्त का मतलब है कि पढ़ने लिखने के शौकीन होते हैं और कई बार ये लोग बहुत सारे विषयों की जानकारी रखने वाले होते हैं, यानी कि किसी एक विषय में तो ये लोग माहिर होते हैं, किसी एक विषय में तो ये लोग निपुण होते हैं, लेकिन उसके अलावा बहुत सारे विषयों की थोड़ी-थोड़ी जानकारी रखने वाले होते हैं। ये लोग अच्छे अर्थशास्त्री हो सकते हैं, यानी कि अच्छे अर्थशास्त्र के जानकार हो सकते हैं, अथवा ये लोग वाणिज्यविद हो सकते हैं। वाणिज्यविद का मतलब है कि व्यापार के गुरु हो सकते हैं, व्यापार के सारे गुणागणित को जानने वाले होते हैं, बिजनेस कोच हो सकते हैं।
अथवा ये लोग गायन से संबंधित विषयों में रुचिवान होते हैं और गायन से संबंधित चीज़ों को जानने वाले होते हैं। अथवा ये लोग स्वयं अच्छे गायक हो सकते हैं। अथवा ये लोग पौराणिक आख्यान सुनने वाले होते हैं और बाद में फिर पौराणिक कथाओं को कहने वाले भी होते हैं, यानी कि अच्छे प्रवचनकर्ता हो सकते हैं। ये लोग समाज में बहुत प्रतिष्ठित और समाज में सम्मानित होते हैं। साथ ही ये लोग अपने परिवार में, अपने कुटुंब में भी प्रतिष्ठित और सम्मानित होते हैं, यानी कि इनके परिवार के लोग, इनके कुटुंब के लोग और इनके समाज के लोग इनका बहुत सम्मान करते हैं। ये लोग दिखने में भी सुंदर होते हैं, यानी कि आकर्षक व्यक्तित्व वाले होते हैं और अच्छे दिखने वाले होते हैं। ये लोग वेद पाठी हो सकते हैं, वेद शास्त्रों के जानकार हो सकते हैं। ये लोग कुशल संचार वाहक होते हैं, यानी कि अच्छी बातों को समाज में सही ढंग से रखने वाले होते हैं। ये लोग श्रुतिवान होते हैं, शास्त्रों के जानकार होते हैं, प्रस्तोता सफल उद्घोषक होते हैं, यानी कि अच्छे ढंग से प्रेजेंटेशन देने वाले होते हैं। कोई भी बात यदि इन लोगों को समाज में ले जानी है तो ये लोग बहुत अच्छे ढंग से अपनी बातों को समाज में रखने वाले होते हैं और इनकी बातों को समाज में माना भी जाता है। यदि ये लोग व्यापार करें तो व्यापार में जो इनके नीचे काम करने वाले लोग होते हैं, ये लोग उन लोगों का बहुत अच्छा नेतृत्व करते हैं। और यदि ये लोग नौकरी करें, जॉब करें, तो वहाँ पर भी ये लोग अपने नीचे काम करने वाले लोगों के साथ में अच्छा व्यवहार बना करके रखने वाले होते हैं। ये लोग कवि विचार वाले होते हैं। कवि विचार का मतलब है कि कविता आदि रचने में निपुण होते हैं या फिर लेखन से संबंधित कार्यों में रुचि रखने वाले होते हैं। ये लोग कृतज्ञ स्वभाव के होते हैं। कृतज्ञ का मतलब है कि यदि किसी व्यक्ति ने इनकी सहायता की तो फिर ये लोग बदले में उस व्यक्ति की भी सहायता कभी न कभी ज़रूर करते हैं। ये लोग एहसानमंद होते हैं, यानी कि दूसरों की सहायता करने वाले होते हैं और दूसरों के एहसानों को हमेशा याद रखने वाले होते हैं, कभी भूलते नहीं हैं। ये लोग अच्छे लेखक या फिर संपादक हो सकते हैं। ये लोग लेखन से संबंधित कार्यों में रुचि रखते हैं और ये लोग अच्छे राइटर भी बन सकते हैं, लेखक बन सकते हैं, या फिर ये लोग संपादक आदि हो सकते हैं। ये लोग अपनी बुद्धि और विद्या के बल पर समाज में अच्छी ख्याति प्राप्त करते हैं और समाज में प्रसिद्ध होते हैं।
मित्रों, यदि जन्म कुंडली में बुध श्रवण नक्षत्र के चौथे चरण में बैठे हों तो ऐसा व्यक्ति सुंदर और आकर्षक व्यक्तित्व वाला होता है। यानी कि ऐसे लोग दिखने में सुंदर होते हैं और आकर्षक व्यक्तित्व वाले होते हैं। साथ ही ये लोग अच्छे स्वभाव वाले भी होते हैं, यानी कि समाज में लोगों की सहायता करने वाले होते हैं। यदि किसी व्यक्ति को इनकी ज़रूरत हो तो ये लोग उस व्यक्ति की सहायता ज़रूर करते हैं, यानी कि ज़रूरत पड़ने पर दूसरों के काम आने वाले होते हैं। इन लोगों का जीवन साथी भी उदार व्यक्तित्व वाला होता है, इनका जीवन साथी बड़े दिल वाला होता है और इनका जीवन साथी मनोनुकूल स्वभाव का होता है, यानी कि इन लोगों का अपने जीवन साथी से मन बहुत अच्छे ढंग से मिलता है और ये लोग जैसा जैसा चाहते हैं इनका जीवन साथी वैसा ही वैसा काम करता है और इसी कारण से इनका वैवाहिक जीवन बहुत सुखमय होता है। ये लोग धार्मिक स्वभाव के होते हैं और पौराणिक कथाओं सुनने में और पढ़ने में इनका मन बहुत ज़्यादा लगता है। ये लोग पौराणिक कथाएं सुनना, ऐतिहासिक कथाएं, पुरानी बातें सुनना इन लोगों को अच्छा लगता है और ये लोग पौराणिक कथाएं या फिर ऐतिहासिक कथाएं, पुरानी बातें पढ़ना भी पसंद करते हैं। ये लोग बहुत चुस्त और चौकन्ना रहने वाले होते हैं, यानी कि थोड़ी सी भी आहट सुनने पर तुरंत चौकन्ना हो जाते हैं। कुछ लोग होते हैं जो रात में कितनी भी गहरी नींद में सो रहे हों, लेकिन थोड़ी सी भी यदि कहीं पर आहट हुई, थोड़ी सी भी कहीं पर आवाज़ हुई तो उनकी नींद तुरंत खुल जाती है। ये लोग भी वैसे ही होते हैं, थोड़ी सी आहट सुनने पर भी तुरंत चौकन्ना हो जाते हैं, यानी कि ये लोग हमेशा एक्टिव रहने वाले होते हैं। ये लोग ज़्यादा आलस्य नहीं करते। ये लोग धार्मिक स्वभाव के होते हैं और धर्म कर्म में, दान दक्षिणा करने में बहुत रुचि रखने वाले होते हैं। ये लोग धार्मिक कार्यों में, सामाजिक कार्यों में आर्थिक रूप से सहायता करने वाले होते हैं। ये लोग होटल उद्योगी हो सकते हैं, यानी कि होटल या फिर रेस्टोरेंट आदि का व्यापार ये लोग कर सकते हैं। ये लोग कवि विचार वाले होते हैं। कवि विचार का मतलब है कि कविताएं रचने वाले अथवा कविताएं पढ़ने के शौकीन होते हैं।
अथवा ये लोग लेखन से संबंधित कार्यों में रुचि रखने वाले होते हैं। ये लोग गुणवान होते हैं, यानी कि अच्छे गुणों से युक्त होते हैं और ये लोग कृतज्ञ स्वभाव के भी होते हैं। कृतज्ञ स्वभाव का मतलब है कि एहसानमंद स्वभाव के होते हैं, दूसरों के एहसानों को हमेशा याद रखने वाले होते हैं। यदि किसी व्यक्ति ने इनकी सहायता की तो ये लोग भी बदले में उस व्यक्ति की सहायता करते हैं और उस व्यक्ति की सहायता को हमेशा याद रखने वाले होते हैं। लेकिन ये लोग काल्पनिक ज़्यादा होते हैं, व्यवहारिक कम होते हैं। यानी कि मन में ये लोग ख्याली पुलाव बहुत ज़्यादा पकाते रहते हैं, मन में विचार चिंता बहुत करते हैं, लेकिन ये लोग समाज में अच्छा व्यवहार बना करके रखने वाले नहीं होते। ये लोग लोगों की सहायता तो करते हैं, अच्छे अच्छे काम करते हैं, लेकिन फिर भी समाज में ये लोग लोगों से अच्छा व्यवहार नहीं बना पाते। ये लोग सामंजस्य विहीन होते हैं, यानी कि किसी भी व्यक्ति से सामंजस्य नहीं बिठा पाते, पटरी नहीं बिठा पाते किसी भी व्यक्ति से। यदि किसी व्यक्ति से इनकी दोस्ती होती भी है तो वो दोस्ती ज़्यादा दिनों तक नहीं चलती। यदि किसी से इनकी सामान्य कोई दोस्ती हुई तो थोड़े समय तक तो दोस्ती अच्छी चलती है, लेकिन थोड़े समय के बाद क्या होता है कि या तो फिर वो व्यक्ति ही इनसे दूर हो जाता है या फिर ये लोग खुद ही उस व्यक्ति से दूर हो जाते हैं। ये लोग सामंजस्य विहीन होते हैं, यानी कि किसी भी व्यक्ति के साथ में सामंजस्य नहीं बिठा पाते और इसी कारण से ये लोग समाज में भी अच्छा व्यवहार नहीं बना पाते हैं और बहुत अच्छा अच्छा काम करते हुए भी समाज में इन लोगों का ज़्यादा लोगों से अच्छा व्यवहार नहीं होता है। मित्रों, आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार।